श्रीवार शिवबं शिवबं नमस्कार आप सबका हमारे चैनल शृमध हूम रेमेडीस पर स्वागते हैं इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि गुड़ी परवा साल 2020 में कब है मास तो बताएंगे और इस दिन आप ऐसा क्या करें कि पूरा साल आपका अच्छा जाए ये भी हम आपको बताएंगे उपाए ये बताएंगे चैत्र मास की सुक्र प्रतिपदा को गुड़ी परवा या वर्ष प्रतिपदा या उगादी कहा जाता है और इस दिन हिंदू नवर्ष का आरंब होता है तो चलिए हम मुरत के साथ हैं बताते हैं गुड़ी परवा 13 अप्रील को पड़ेगा दिन है मंगलवार प्रतिपदा तिथी का जो आरंब है वो तो बारहतारी को इशिरू हो जाएगा सुबह के 8 बजे और प्रतिपदा किती थी कि जो समाप्ती है वो 13 अप्रील को 10 बचकर 16 मिनट मुझा सुबह का समाप्ती होगा तो 13 अप्रील को गुड़ी परवा मनाया जाएगा पौरनिक मानिताओं के अनुसार बगवान ब्रम्हा ने इस ब्रमान का निर्मान उसी दिन किया था इसलिए गुड़ी परवा के दिन बगवान ब्रम्हा की पूजा अरचना की जाती है और मानिता के अनुसार इस तेवार पर सारी बुराईयों का नाश हो जाता है और सुक्सम्रदी का आगमन होता है तो महराष्ट का तो मतलब में परव है ये कई जुलूस वगरे का भी आयोजन किया जाता है मीठे चावल बनाये जाता है बड़े धुमधाम से मनाये जाता है लोग देवी भी बिटाता है तो जो खुशियों की जो बात है सुक्सम्रदी की जो बात है जो आगमन होता है उसके लिए हमें भी मेनत करने चीए कुछ उपाय किये जाता है जो हम आपको बताने चाह रहे है जैसे कि गुड़ी परवा या नव सन्वतसर के दिन प्राता नित्य कर्म कर तेल का उप्टन लगाकर सनान यादी से शुद कर पवित्र होकर हाथ में गंध अच्छत पुश्वार जल लेकर देश काल के उच्छारण के साथ पूजन करने से सुक्सम्रदी प्राप्ती होती ह साल का यह दिन है इस पर मंगलवार के दिन शिरू हो रहा है जो तेरा तारीक जो है मंगलवार दिन पढ़ रहा है हनुमान जी का दिन है बड़ा है शुब सैयोग है तुस्जिशन हनुमान जी को आप गुड़ में चमिली का तेल लगाकर आप भूग लगा सकते है BS. हनुमा तो ऐसा करने से सभी प्रकार की दुखों से चुटकारा मिल जाता है। इस दिन आप सर्व सिध्य अंत्र की अस्थापना कर सकते हैं पूरी विधी विदान के साथ में। साल भर प्रते दिन उसकी पूजा करने से घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती है। आपस फटिक के श्री अंत्र की भी अस्थापना कर सकते हैं गुडी परवा के दिन लोग नीम खाते हैं पूजन का शुब संकल्ब कर बनी हवी चौरस शौकिया बालू के वेदी पर स्वेच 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 वस्तर बिशाकर उस पर हल्दिया के सर के रंगों से अच्छत से अश्टल बनाकर उस पर ब्रह्मा जी की सुर्ण मुर्ती भी अस्थापित करते हैं गनिशाम विका पूजन के पश्षाद ओम ब्रह्मने नमा इस मन्द से ब्रह्मा जी का आवण करके सोड़ो सुप्षार पूजन भी किया जाता है पूजन के अनंतर विग्णों के नाश और वर्स के कल्यान कारत ततश्यूब होने के लिए ब्रह्मा जी से विनमर परातना की जाती है और पूजन के पश्षाद विम्त प्रकार के उत्तम और सात्विक पदार्तों से ब्रामनों को भोजन कराने के बाद स्वेम भोजन करना चाहिए पिसन पंचांग सरवन भी किया जाता है नए साल के पहले दिन अपनी दुकान या अन्यवे पारस्थल पर हरिद्रा के कुछ दाने मुख दरवाजे पर दोनों तरफ लगती है कुछी दिनों में अचानक धन आयमे व्रिदी होने लगती है गुड़ी पड़वा के दिन कारोबार में अनावश्यक आ रही बादाओं को दूर करने के लिए परतेक एक कटोरी साबुत चावल किसी निर्धन वैक्ती को अपने घर के किसी छोटी कन्या से दान कराने से लाब हुईता है नए साल के पहले दिन भगवान सी गनेश जी के मंदिर में जाकर गनेश जी को पांच सुपारी 21 ताजी दुरवार पित करने से पूरे वर्स पैसों की कमी नहीं होती है नवीन पंचांग से उस वर्ष के राजा मंत्री सिनादच्च यादी का वर्ष का फल्श रवन करना चाहिए समर्थ के अनुसार पंचांग दान करना चाहिए और प्याव की अस्थापना करने चाहिए इस दिन नए वस्तधार्न करना चाहिए घर को ध्वज पताका बंदन वारियादी से सजाना चाहिए उड़ी पढ़वा के दिन नीम के कोमल पत्तों और पुष्प का चुर्ण बनाकर उसमें काली मेर्श नमक खेंग, चीरा, मिश्री आजवाइन डाल कर खाना चाहिए इससे रुदिर विकार नहीं होता है और आयोग की पराप्ति होती है इस दिन लोग घट स्थापना भी करता है क्योंकि नवराती शुरुवात होता है तो इस दिन अवराती के दिन यादी नाम मंत्रों से पूजन करना चाहिए, इसके बाद पूजन अर्चन करना चाहिए विद्वानों और कलस अस्थापना कर, शक्ति आरदना का क्रम प्रारंब कर, नौमी को वरत का परायन कर, शुप्स कामनाओं की फर्ट प्राप्ति के लिए मांग जदंबा से मन से प्रात्मा करने चाहिए तो 100% आपकी बहुत सारी जो मनुकामनाएं हैं, वो पूरी हो जाती है, और आपका जो पूरा वर्ष है, वो सुक में रहता है, सुक समर्दी से भरा हुआ रहता है तो धन्यवाद आप सबका हमारी चैनल पर स्वागत है, आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीचिए, धन्यवाद